Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज के वीडियो में हम DV Act पर supreme court का एक बड़ा फैसला आया है, उसकी लेटेस्ट रूलिंग के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस मामले में पत्नी ने डीवी का केस फाइल किया under section 12 of DV Act. इसमें खास बात ये थी कि पत्नी ने ये केस 10 साल के बाद फाइल किया था। केस फाइल होने के बाद पति मद्रास हाई कोर्ट चला गया केस को क्वैश करवाने के लिए, लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने ये माना कि अंडर सेक्शन 468 CrPC में जो टाइम लिमिट्स दी गई हैं उसके आधार पर ये केस टाइम वार्ड है और इस केस को क्वैश कर दिया गया। अब इसके विपरीत पार्टी गई supreme court में। supreme court ने मामले को देखा और कहा कि DV Act के केस में जो ऑफेंस है वो केवल सेक्शन 31 के अंतर्गत हो सकता है, जहां पर यह बताया गया है कि सेक्शन 12 के रिस्पेक्ट में जो कोई भी ऑर्डर पास किया जाएगा अगर आप उसका वॉयलेशन करेंगे तो ये भी एक ऑफेंस है। इसमें माननीय supreme court ने ये माना कि डीवी केस के अंतर्गत जो आप एप्लीकेशन डाल रहे हैं वो ऑफेंस से रिलेटेड नहीं है। 468 CrPC में जो टाइम लिमिट्स दी गई हैं वो ऑफेंस पर कॉग्निजेंस लेने के लिए दी गई हैं, इसीलिए यहाँ पर वो लागू नहीं होंगी। और वाइफ की जो अंडर सेक्शन 12 की एप्लीकेशन है ये वाइफ फाइल भी कर सकती है और कोर्ट में केस भी चला सकती है। इस केस के जजमेंट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उसे वहां पर जाकर डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।